Hello and welcome to Target Sarkari Naukri. आज आपके लिए दो गुड न्यूज़ हैं। एक यूपी टेट रिजल्ट से रिलेटेड है और दूसरी है आपकी अड़सठ हज़ार पाँच सौ वैकेंसीज के जो आवेदन हुए हैं उसकी एग्जाम डेट की। तो दोनों के बारे में डिस्कशन करेंगे। चैनल पर जो भी लोग अभी नए आ रहे हैं चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। इसी तरह के नोटिफिकेशन से या फिर तैयारी से रिलेटेड जुड़ी जितनी भी जानकारियां हैं आपको अगर चाहिए सबसे पहले तो चैनल को करके रखिए सब्सक्राइब। वीडियो के नीचे लाल रंग का बटन है, उसके बाद एक घंटी है, घंटे को भी ज़रूर प्रेस करिएगा वरना नोटिफिकेशन नहीं आएंगे। पहले सुन लीजिए, तो दोनों को प्रेस करिए। और अब मैं बता देता हूँ यूपी टेट यानी Uttar Pradesh teacher eligibility test जिसे आप कहते हैं यूपी टेट, अगर साल 2017 का आपने दिया है तो उसके रिजल्ट हो चुके हैं आउट। वेबसाइट पर जाकर आप चेक कर सकते हैं। मैं बताता हूँ आपको वेबसाइट पर कैसे चेक करना है। चलिए वेबसाइट पर ही चलते हैं सीधे। तो यहाँ पर आप गूगल आपके फ़ोन मोबाइल पर देख सकते हैं इसको। गूगल सर्च बार में आप यहाँ टाइप करेंगे UPTET Result 2017। अगर आपको वेबसाइट नहीं मालूम है तो इस तरह का टाइप करेंगे, लेकिन पहला ही रिजल्ट जो आपको दिखाई देगा यहाँ पर देखिए, इस पहले रिजल्ट को देखिए, ये तो टेट 2017 UP basic edu board dot dot G O V dot in, इस तरह का जो है इसी पर जो है आपको क्लिक करना है। यही है आपका लिंक डायरेक्ट, तो इसी पर चलते हैं लिंक पर। तो यहाँ आप क्लिक कर देंगे इस लिंक को और आप जो है पहुँच जाएंगे यूपी टेट की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जहाँ आपको रिजल्ट अपना रोल नंबर के थ्रू जो है आप देख सकते हैं वहाँ पर। तो इसको खुलने दीजिए थोड़ा। देखिए वेबसाइट ओपन हो गई है। तो उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा 2017 इसका रिजल्ट जो है क्लिक है टू UPTET result, यहाँ आप जो है क्लिक करेंगे। मैं बता देता हूँ आपको यहाँ, ठीक है, इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो जैसे मैं लिंक पर क्लिक कर रहा हूँ तो ये देखिए, तो यहाँ पर आ गया है UPTET Result 2017। Roll number यहाँ अपना जो है आप डाल सकते हैं, यहाँ रोल नंबर फिल करिए और ये कैप्चा जो है आप यहाँ कैप्चा डाल देंगे इस बॉक्स में, तो ये आपका रिजल्ट शो होने लगा। और यहाँ प्रोसीड भी कर देंगे आपको फिर, ठीक है। और रोल नंबर भरने के बाद में और ये कैप्चा जो दिखाई दे रहा है आपको, अल्फ़ाबेट और न्यूमेरिक जो दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर लिख देंगे इस बॉक्स में और आगे बढ़ें, यानी प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे तो नेक्स्ट आपका रिजल्ट जो है आपको शो हो जाएगा। पीडीएफ आपकी जो है रिजल्ट की आपको मिल जाएगी। तो ये तो हो गया यूपी टेट का रिजल्ट जो बताना था आपको 2017 में अगर आपने दिया है तो आप चेक करिए यहाँ। और दूसरी न्यूज़ है अड़सठ हज़ार पाँच सौ वैकेंसीज़ की एग्जाम डेट की, उसको भी दिखा देता हूँ एक बार। देखिए अड़सठ हज़ार पाँच सौ वैकेंसीज यूपी टेट रिजल्ट दो हज़ार सात के दो हज़ार सत्रह के साथ ही ये न्यूज़ आई है, इसी में है और मैं इसको दिखा देता हूँ आपको।
ये है यहाँ पर अड़सठ हज़ार पाँच सौ, ये वाला कॉलम आप जो है पढ़िए। तो अड़सठ हज़ार पाँच सौ प्राथमिक शिक्षक की जो भर्ती का रास्ता भी साफ हो गया है। तो ये सीएम का अनाउंसमेंट है, इसकी जो एग्ज़ाम डेट है परीक्षा 25 मई को जो है संपन्न कराई जानी है। तो आपके लिए ये खुशखबरी है, इसी महीने जो है ये एग्ज़ाम होने की जो है ये घोषणा की गई है। तो इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी आ जाएगा, तो आप जो है तैयार रहिए। अगर आपने ये फॉर्म फिल किया है अड़सठ हज़ार पाँच सौ वैकेंसीज़ वाला, मुझे लगता है बहुत सारे बच्चों ने इसमें आवेदन किए हैं, तो आपसे रिक्वेस्ट है तो आप अपनी तैयारी को जो है कंटिन्यू रखिए, क्योंकि अब देखिए चौबीस जून को उसके बाद में अगर पच्चीस जून पच्चीस मई को ये एग्ज़ाम होता है, उसके बाद चौबीस जून ठीक एक महीने बाद आ जाएगा आपका UPLT ग्रेड। तो सारे एग्ज़ाम आपके आसपास ही हैं ये, तो आप अपनी तैयारी को रखिए कंटिन्यू। और मैं जो है इससे नेक्स्ट वीडियो आज ही मैं अपलोड करने वाला हूँ, जिसमें कि LT ग्रेड से रिलेटेड जो भी स्ट्रेटजी है, Cut off है, उसकी सिलेबस है या बुक्स हैं, इन सब के बारे में पूरा डिस्कशन करूंगा। क्या एग्ज़ाम पैटर्न है सभी को पता चल जाना चाहिए, क्योंकि बहुत से कमेंट्स में देखता हूँ अभी तक किसी को कुछ मालूम ही नहीं है। उसमें बहुत से बच्चे ऐसे हैं कि एलिजिबिलिटी भी नहीं, सॉरी उसकी जो एग्ज़ाम का पैटर्न है वो नहीं मालूम है आपको, इंटरव्यू है या नहीं, Cut off और उसकी जो नेगेटिव मार्किंग है या ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा एग्ज़ाम, इस तरह के सारे सवाल जो है उसमें क्लियर हो जाएंगे। और उसके बाद में आपको कैसे पढ़ाई करनी है, मैं अपनी तरफ से जीएस का जो थर्टी मार्क्स का पोर्शन है वो कैसे कवर कराने वाला हूँ, क्योंकि एग्जाम डेट अभी क्लियर नहीं हो रही थी तो आप लोग भी इंटरेस्ट नहीं ले रहे थे पढ़ने में, उसी पर बेस्ड है नेक्स्ट वीडियो, तो उसी को ज़रूर देखिएगा और इसको भी बने रहिए, इसको भी आप जो है चेक कर लीजिए अपना। चलिए इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं। Thank you.